एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के करंट अफेयर एनालिसिस लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains and interview point of view से। ये लेक्चर आपके UPSC and state PCS exams के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दी जाएंगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक Motivational quote से। Forget your past, forgive yourself and begin again right now. यानी कि आपसे जो भी मिस्टेक्स हुई हैं पास्ट में, प्रिपरेशन से रिलेटेड या कुछ भी मिस्टेक्स हुई हैं, उन्हें भूल के आप एक नई शुरुआत कीजिए। आज एक, आज जो दिन मिला है आपको, इसे अच्छे से यूटिलाइज़ करिए। ठीक है, मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। इल्तुतमिश, हौज़ शमसी का एक जिक्र था, बनवाया था इल्तुतमिश ने, तो वही हम इल्तुतमिश को भी पढ़ेंगे क्योंकि UPSC कोर एरिया से थोड़े कम क्वेश्चंस पूछती है पर पेरिफेरल एरिया से ज़्यादा क्वेश्चन पूछती है। फिर Prelims में लगता है कि ये कहाँ से आ गया। ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज पढ़ेंगे, ये भी इम्पॉर्टेंट है आपके Mains के लिए, GS paper 2, और Interview में भी इससे क्वेश्चन आ सकता है। Coal phase out India reference, यानी कि इंडिया ने, मतलब पीएम मोदी ने अपने हाथ खड़े कर दिए कि अभी हम कोल को फेज आउट नहीं कर सकते, इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ठीक है, ये समझेंगे इसका क्या है। ये साइक्लोन मिचोंग ये आने वाला है, आंध्र प्रदेश को हिट करने वाला है, पढ़ेंगे इसके बारे में, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन एंड साइक्लोन को समझेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहली न्यूज़ से। An emperor's dream come to life, a thirteen century reservoir hopes to restore lost glory. यहाँ पे इल्तुतमिश ने एक हौज़ शमसी बनवाया था। ठीक है, हौज़ शमसी एक पॉन्ड लाइक स्ट्रक्चर है एक हेरिटेज साइट के अंदर। Okay, situated in Mehrauli, important चीज़ें याद रखनी है, ये मेहरौली में है, नियर, नियर जहाज़ महल। हौज़ शमसी ऑल्सो नोन एज, इसे शमसी तालाब भी कहा जाता है। ये रिजर्वियर है, ये वाटर रिजर्वियर है जो 1211 टू 1236 एडी के बीच में बनवाया गया। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने ऑर्गेनाइज़ किया है जल इतिहास उस, अ, उत-, अ, उत्सव, जिसके तहत ये कहा गया है कि जो वाटर, अ, जो हेरिटेज साइट्स के अंदर जो वाटर बॉडीज़ आती हैं उन्हें भी कंजर्व करना ही धरोहर के लिए इम्पॉर्टेंट है।
ठीक है, उसके लिए हमें क्या पब्लिक कॉन्शियसनेस क्रिएट करनी है, पब्लिक अवेयरनेस क्रिएट करनी है कि वहाँ पे पॉल्यूशन ना करें, क्योंकि जो ये हौज़ शमसी है ना, ये श्रिंक हो रही है। ठीक है, क्योंकि स्टेगनेंट हो गया है वाटर, अब वहाँ पे पॉल्यूशन, अब लोग डंप करते हैं कूड़ा वगैरह, जिस वजह से वो श्रिंक कर रहा है, उसका एरिया एनक्रोचमेंट हो रहा है। ओके, ये पढ़ेंगे इल्तुतमिश के बारे में, क्योंकि ये बनवाई थी इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश ये फर्स्ट मुस्लिम रूलर थे to rule from Delhi. Effective founder of Delhi Sultanate, यानी कि दिल्ली सल्तनत को इस्टेब्लिश, इसे रियल कंसोलिडेटर भी कहा जाता है। ये पहले सुल्तान थे जो खलीफा के द्वारा रिकॉग्नाइज किए गए थे। इल्तुतमिश स्लेव थे कुतुबुद्दीन ऐबक की। स्लेव डायनेस्टी शुरू होती है यहाँ से, कुतुबुद्दीन ऐबक से। ठीक है, जैसे कि मोहम्मद गौरी जो थे ना, उनके स्लेव थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन ऐबक के स्लेव थे इल्तुतमिश। तो यहाँ से स्लेव डायनेस्टी स्टार्ट होती है। Iltutmish re-annexed many states, declared independence after the death of Aibak, जैसे कि रणथंभौर, ग्वालियर, अजमेर, बयाना, जालोर, मंदिर, किलिंजर एंड थंगीर। कन्नौज एंड बनारस को रीऑक्यूपाइड किया गया था ट्वेंटी, ट्वेल्व थर्टी वन में एडी। इम्पॉर्टेंट है, याद रखना है, क्योंकि अभी UP PCS RO ARO आ रहा है, एग्जाम आने वाला है। ओके, याद रखना है। He annexed Malwa and Ujjain to his empire in in 1239 AD. Architecture क्या थे? ये बहुत बड़े पैटर्न थे आर्ट एंड आर्किटेक्चर के। Finished the Qutub Minar. Qutub Minar किसने बनवाया था, किसने स्टार्ट करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो बख्तियार काकी थे। ठीक है, एक सूफी, सूफी संत थे बख्तियार काकी, उनकी याद में, उनकी मेमोरी में बनाया गया था कुतुब मीनार। कंप्लीट हो नहीं पाया था कुतुब मीनार, उससे पहले ही कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो गई। उसके बाद फिनिश किसने करवाया? इल्तुतमिश ने। ठीक है, और ऐसा भी कहा जाता है कि जो लास्ट वाला फ्लोर है ना, और उसके रिपेयर करवाया ये फिरोज शाह तुगलक ने। He also build Hauz Shamsi, यानी कि जो, अ, शमसी मतलब एक पॉन्ड, अ, एक वाटर रिजर्वियर था कुतुब मीनार के कॉम्प्लेक्स के अंदर। ठीक है, ही रिकंस्ट्रक्टेड सेवरल, अ, खानका, यानी कि मोनास्ट्रीज होती थी ये, दरगाह जिन्हें, अ, ग्रेवयार्ड्स भी कहते हैं। ठीक है, दरगाह।
Begin the construction on Hamid Uddin's Khanqah, build the Gandak ए, ये गंदक की बाउली। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ये वाली इंपॉर्टेंट होती है, Prelims में वन लाइनर में पूछा जा सकता है एक स्टेटमेंट बना के। वहाँ इन सब नामों में कंफ्यूज नहीं होना। ये माना कि उतने पॉपुलर नहीं है बट पढ़ने ज़रूरी हैं, ठीक है, क्योंकि इल्तुतमिश न्यूज़ में है। Step well for the Sufi saint Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, ठीक है। <clears throat> सुल्तान गरी, ये एक फन, ये फनरी है मॉन्यूमेंट किसकी, उनका जो बड़ा बेटा था नसीरुद्दीन, ठीक है, ये इनसे पहले यानी कि इनसे दो साल पहले इसकी डेथ हो गई थी, तो उसकी याद में ये बनाया गया मॉन्यूमेंट, ठीक है। सुल्तान गरी याद रखना है। और इल्तुतमिश की ही बेटी थी Razia Sultan. During his last expedition ये कौन सा था, बयाना। इसके बाद उनकी तबीयत ख़राब हो गई और वो उनकी डेथ हो गई। अब इल्तुतमिश के बाद यहाँ पे आपको एक फ्लो चार्ट मिलेगा जिसमें ममलुक डायनेस्टी, जिसे स्लेव डायनेस्टी भी कहते हैं, वो ये है। कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, उसके बाद थोड़ा सा रूल किया था रज़िया सुल्तान ने। और ये बलबन कौन थे, इनके फोर्टी नोबल्स में से एक थे बलबन, ठीक है। बलबन ने अपनी बेटी की शादी इल्तुतमिश के बेटे से करवा दी थी, क्योंकि रज़िया सुल्तान को हटा गया, वो हटा दिया गया था थ्रोन से और इनके बेटे ने थ्रोन रख लिया था। बलबन ने अपनी बेटी की शादी करवाई उनसे, इल्तुतमिश के बेटे से, और वो मर गया। फिर उसके बाद बलबन ने रूल किया। बलबन के बारे में भी मैंने आपको एक दिन पढ़ाया था। नेक्स्ट आते हैं ये खिलजी डायनेस्टी, अलाउद्दीन खिलजी, तुगलक डायनेस्टी, उसके बाद मोहम्मद, जिसमें इम्पोर्टेंट होते हैं मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक। सैयद डायनेस्टी में खिजर खान, लोदी डायनेस्टी में इब्राहिम लोदी, ठीक है। ये इब्राहिम लोदी, दौलत लोदी से याद आ रहा होगा आपको बाबर, यहाँ से बाबर की इन्वेजन होती है इंडिया में, ठीक है। यहाँ से मुगल रूल इस्टेब्लिश होता है। <clears throat> नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं, what is all India judicial services और ये अभी तक इस्टेब्लिश क्यों नहीं हो पाई इंडिया में। यहाँ पे कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है या आपकी आर्ग्यूमेंट को ठोस बनाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए कुछ पॉइंट्स हैं जो Interview के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, ओके, GS paper टू के लिए भी।
During her inaugural address at the Supreme Court's Constitution Day celebration, President Draupadi Murmu called for All India Judicial Services. यानी कि इन्होंने कहा है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज को लेके आना होगा, ठीक है, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाना है मार्जिनलाइज्ड ग्रुप से, क्योंकि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज बिल्कुल ही Civil services जैसा होगा, ठीक है, कि हर कोई फॉर्म भर सकता है, पढ़ सकता है और बन सकता है जज, ठीक है। What is the All India Judicial Services? Article 312 important है आपके UPPCS RO ARO के लिए, आपके GS paper 2 के लिए एंड Interview में आपकी आर्ग्यूमेंट को प्रेजेंट करने के लिए, क्योंकि आर्ग्यूमेंट हवा हवा में नहीं देनी, एक एविडेंस होना चाहिए, ठीक है। Provides for the establishment of an All India Judicial Services along the lines of Central Civil Services. ठीक है, ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज की बात कहाँ कही गई है? आर्टिकल 312 याद रखना है। आर्टिकल 3122 क्या कहता है? All India Judicial Services can not include any post inferior to that of district जज, यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज से छोटी पोस्ट नहीं होगी ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज में। ये भी इम्पॉर्टेंट है। आर्टिकल 233 और आर्टिकल 234 कॉन्स्टिट्यूशन ने जो ये डिस्ट्रिक्ट जजेस की अपॉइंटमेंट है ये रख दी है स्टेट्स के पास। अब यहाँ पे आगे आपको इशू मिलेगा, ठीक है, किस में? फेडरलिज्म में। स्टेट के पास ये पावर है कि वो डिस्ट्रिक्ट जजेस को अपॉइंट कर सके, बट अगर ये काम सेंट्रल सर्विसेज करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, जैसे अभी Civil services होता है वैसे ही ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज होगा, तो स्टेट के हाथ से ये पावर छिन जाएगी, ठीक है। तो कंट्रोवर्सी इस, अ, इसके साथ भी है। Selection process is conducted by State Public Service Commission and concerned High Court. ठीक है, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का मतलब क्या है? स्टेट का ज़्यादा स्टेक है इसमें। पैनल्स ऑफ हाई कोर्ट जजेस क्या करते हैं? Interview करते हैं और सेलेक्ट करते हैं, जैसे अभी UPSC के मेंबर्स लेते हैं Interview, वैसे ही। ऑल जजेस of lower judiciary up to the district court are selected through the provincial civil services judicial exam कहते हैं जिसे, और जिसे जुडिशियल सर्विसेज एग्ज़ाम भी कहते हैं, PCS J.
ठीक है, ये थोड़ा बहुत आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट करने के लिए इंपॉर्टेंट होगा Interview में, क्योंकि न्यूज़ में ये काफ़ी रहता है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज पिछले साल न्यू ये भी ये न्यूज़ में था। ठीक है, तो क्वेश्चन एक्सपेक्ट किया जा सकता है। अब वहाँ पे ब्लैंक तो बैठना नहीं है, वहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स को प्रेजेंट करने के लिए, सही डायरेक्शन के लिए newspaper analysis इंपॉर्टेंट है। ठीक है, the idea of centralised judicial services पहली बार कब आया था? लॉ कमीशन की रिपोर्ट 1958, जो किस पे थी वो वो रिपोर्ट जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म्स पे। In 1992 SC in all All India Judges Association versus Union of India directed centre को डायरेक्ट किया गया कि आप ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज को इस्टेब्लिश करो, बट कंसेंसस अभी तक नहीं हो पाई है, एक कॉम्प्रिहेंसिव फ्रेमवर्क अभी तक नहीं आ पाया है। एडवांटेजेस क्या है इसके? एड्रेसिंग जजेस to population ratio. Law Commission report 1987 recommended that India should have 50 जजेस पर मिलियन पॉपुलेशन। उस समय क्या था? टेन टू मतलब टेन पॉइंट फाइव जीरो जजेस थे। Now the figure has crossed 20 जजेस, यानी कि अब पर मिलियन पॉपुलेशन पे 20 जजेस हैं। As compare to UK, UK US में अराउंड 107 एंड 51 जजेस हैं, यानी कि हमारे पास पर्सनल्स नहीं है। ठीक है, यानी कि हमें जजेस और चाहिए होंगे। अभी देखिए पेंडेंसी भी तो कितनी है, जो सुप्रीम कोर्ट, स्टेट कोर्ट, जो हाई कोर्ट है, कितनी सारी पेंडेंसी ऑफ केसेस है। इसका मतलब क्या है? वैकेंसी है बट फुलफिल नहीं की जा रही है। All India Judicial Services envisages to bridge तक ये जो गैप आ रहा है जुडिशियल वैकेंसीज में, उसे फुलफिल करने में ये कारगर रहेगा। Higher representation of marginalised sections of society, ये इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलेगी of two deprived sections of society. ठीक है, सब फॉर्म भर के एग्ज़ाम निकाल के आगे बढ़ सकते हैं। Attracting talent pool, the government believes that if such services comes up, it would help to create a pool of talented people. ठीक है, और बाद में वो हायर जुडिशरी का पार्ट बनेंगे तो कहीं ना कहीं just and equitable society establish करने में हेल्प करेंगे।
Bottom up approach, bottom up approach जैसे कि अब जब न्यू टैलेंट लेके आएंगे तो वो कहीं ना कहीं करप्शन एंड नेपोटिज्म है जो लोअर जुडिशरी में, वो भी टैकल हो पाएगा। चैलेंजेस क्या क्या है, डाइकोटॉमी बिटवीन, ये, ये चैलेंजेस भी इंपॉर्टेंट है, आपको बैलेंस होकर आंसर देना है, ठीक है। आपको पहले एडवांटेजेस बताने हैं, उसके बाद बताने कि whereas there are some challenges also regarding all India judicial services, ठीक है। तब आप चैलेंजेस बताएंगे, उसके बाद एक कंक्लूड करेंगे अपना पॉइंट कि जस्ट इन, मतलब जस्टिस इस्टेब्लिश करने के लिए सोसाइटी में हमें जुडिशियल मेंबर्स भी चाहिए और इक्विटेबल, मतलब एक इक्विटेबल सोसाइटी भी इस्टेब्लिश करनी है जिसके लिए ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज ज़रूरी है। ये सिर्फ आप अपना मत नहीं रखेंगे बल्कि लॉ कमीशन के द्वारा जो रिपोर्ट प्रेजेंट की गई है, सुप्रीम कोर्ट ने जो भी कहा है वो भी आप प्रेजेंट करेंगे। इससे आपके आर्ग्यूमेंट को मजबूती मिलती है। As per article 233 recruitment to subordinate judiciary, यानी कि क्या है 233 के अकॉर्डिंग स्टेट पे दिया गया है कि सबॉर्डिनेट जुडिशरी से के से डील करेंगे वो। Many states and high courts are opposed, have opposed this idea on the ground that it would go against federalism. वही जो इश्यू मैंने अभी ऊपर डिस्कस किया। सबॉर्डिनेट जुडिशरी किसके हाथ में है? स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में। अब वहाँ पे सेंटर का इंटरवेंशन होगा तो ऑपोजिशन पार्टीज वैसे ही बोलेंगे कि सेंटर ही सब कुछ ले जा रहा है, सेंटर अपने लोग ला दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो फेडरलिज्म को कहीं ना कहीं हार्म होगा। जो एक कोऑपरेशन होना चाहिए, क्योंकि हमारी इंटीग्रेटेड जुडिशरी है, कोऑपरेशन इज़ मस्ट, ओके। अब कोऑपरेशन नहीं होगा तो ये फेडरलिज्म पे इफेक्ट करेगा ही, वो भी नेगेटिवली इफेक्ट करेगा। If the fundamental power of the state, ठीक है, अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जजेस से रिलेटेड जो भी फंडामेंटल पावर्स दी गई हैं स्टेट को, अगर उनसे छीन ली जाएंगी तो प्रिंसिपल, फेडरलिज्म का प्रिंसिपल जो बेसिक स्ट्रक्चर में है, बेसिक स्ट्रक्चर मैंने आपको काफ़ी बार समझाया है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर का एक पार्ट है या एक, एक जो लिस्ट है उसमें मेंशन किया गया है फेडरलिज्म भी, उसे हार्म होगा। और कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है कि आप सब कुछ अमेंड करिए पर बेसिक स्ट्रक्चर को बिना छुए। Language barrier, all India judicial services में क्या होगा, कहीं पे भी पोस्टिंग हो जाएगी, जैसे अभी Civil services में होता है, कोई नॉर्थ इंडिया का, जो कोई नॉर्थ इंडिया का कैंडिडेट है वो जा सकता है साउथ इंडिया में, राइट, उसे कैडर मिल सकता है साउथ इंडिया का। तो यहाँ पे लैंग्वेज बैरियर होगा क्योंकि जो लोकल कोर्ट्स होते हैं, जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, लोकल लैंग्वेजेस में कम्युनिकेट किया जाता है, जुडिशियल प्रोसीडिंग्स होती हैं वहाँ पे लोकल लैंग्वेजेस में। तो ये लैंग्वेज बैरियर होगा, कोई नॉर्थ इंडिया अगर साउथ में गया तो ये एक लैंग्वेज बैरियर सा क्रिएट होगा।
Another fundamental concern regarding All India Judicial Services is language barrier. ये जो लेस इम्पोर्टेंट पॉइंट है ना, आप वो थोड़े नीचे लिखेंगे अपने आंसर्स में, सबसे ऊपर लिखेंगे मेन पॉइंट। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड पॉइंट्स आप लिखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है, स्टेट से रिलेटेड ये आर्टिकल है, स्टेट के हाथ में पावर है अभी, बट उनसे छीन लेंगे तो फेडरलिज्म पे इफेक्ट होगा। ये आपका फर्स्ट पॉइंट होना चाहिए और लैंग्वेज बैरियर जैसे पॉइंट नीचे होने चाहिए। ठीक है, सीक्वेंस में सीक्वेंस में लिखना होता है आपको आंसर, ऐसे नहीं कोई सा भी पॉइंट कहीं पे भी डाल दिया, no. Constitutional limitation, Clause 3 of Article 312 places a restriction on, on that all India judicial services shall not include post inferior to that of a district judge. ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बैरियर भी देखा जा रहा है। ठीक है। Creation of All India Judicial Services would lead to an erosion of, of control of the High Courts over subordinate judiciary. तो ये जुडिशरी के इंडिपेंडेंस को इफेक्ट कर सकती है। अभी क्या होता है, जो सबॉर्डिनेट जुडिशरी होती है ना, उससे अपॉइंटमेंट वगैरह रिलेटेड कौन देखता है? हाई कोर्ट। अभी मैंने आपको समझाया कि हाई कोर्ट के जजेस Interview लेते हैं, पैनल, ओके। अब क्या होगा अगर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज आ गई तो हाई कोर्ट के हाथ से ही पावर छिन जाएगी कि वो अपने रिस्पेक्टिव स्टेट्स में पर्सनल्स, जो जुडिशियल पर्सनल्स हैं, मेंबर्स हैं, वो चुन सके। तो ये कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंसी भी है जो हाई कोर्ट की, वो हार्म होगी। <clears throat> ठीक है, कंक्लूजन देखते हैं इसमें, क्योंकि आपको लास्ट में एक कंक्लूजन देना है अपने GS paper 2 के आंसर में भी एंड Interview में भी, इम्पॉर्टेंट है। ठीक है। Insurmountable number of pending cases calls for the establishment of recruitment system that recruits, uh, efficient judges in large numbers for speedy dispensation of cases. यानी कि हमें large numbers of judges की ज़रूरत है ताकि पेंडेंसी ऑफ केसेस को ख़त्म किया जा सके और, uh, मतलब स्पीडी जस्टिस इस्टेब्लिश हो सोसाइटी में, क्योंकि अब अभी क्या है, डिले जस्टिस हो रहा है बहुत, और वो बिल्कुल इक्वल है जस्टिस डिनाइड के। सेवन टू एट ईयर्स बाद, अ, लोग, अ, मतलब पनिशमेंट मिल रही है लोगों को या लोगों को न्याय मिल रहा है। इसका मतलब ये है ना कि हमारा जुडिशियल सिस्टम कितना, अ, एक लेज़ी सा अप्रोच रख रहा है, मतलब तारीख पे तारीख मिल रही है। वो चीज़ ख़त्म करनी है अपनी इंडियन सोसाइटी में।
However, uh, before All India Judicial Services gets into the legislative framework, there is need to build consensus, यानी कि कंसेंसस यहाँ पे इम्पोर्टेंट है ना, जजेस लोग बुरा माने ना लेजिस्लेचर्स, ठीक है। टेक अ डिसिसिव स्टेप, यानी कि आपको ये लिखना है कि एक कंसेंसस से ही हमें आगे चलना है, हमें फेडरलिज्म को भी हार्म नहीं होने देना और अपनी सोसाइटी में जस्टिस भी इस्टेब्लिश करना है। एक just and equitable society establish करने के लिए ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज चाहिए होगा, बट हमें ये ध्यान रखना है कि फेडरलिज्म पे हार्म ना हो। बिल्कुल बैलेंस होके आंसर देना है, अनबायस्ड तरीके से आपको आंसर देना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं, coal phase out in COP 28 pledge, India refrains from endorsing it. यहाँ पे जो होस्ट कंट्री है यूएई, वो एक इनी अ टाइप ऑफ इनिशिएटिव लेके आए हैं कि 2030 तक ट्रिपल करेंगे global renewable energy installed capacity को ट्रिपल करेंगे बाय 2030। अब यहाँ पे इंडिया ने अपने हाथ खड़े कर, वो कर लिए कि हम ये अभी नहीं कर सकते। मोर देन 100 कंट्रीज़ ने ये प्लेज ली है, ठीक है। इसका मकसद क्या था? End to fresh investment in that sector, mean coal sector. Coal sector में फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं की जाएँगी, ठीक है। ये कुछ ऐसा था जो इंडिया साइन नहीं कर पाया। India has repeatedly made it clear that it would continue to use electricity generation, uh, coal for electricity generation की नियर फ्यूचर, यानी कि हम, uh, अगले कुछ सालों तक तो हम इस्तेमाल करेंगे ही कोल का इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए, क्योंकि बात पता है यहाँ पे क्या है, डेवलप्ड कंट्रीज़ ने पहले तो इमिशन कर करके कर करके अपनी डेवलप्ड, अ, इकोनॉमी बना ली, ठीक है, पूर्ण तरीके से वो विकसित देश हो गए। अब बात, अब जब बात क्लाइमेट चेंज की और उसकी, अ, जो वैगरीज़ हैं, ठीक है, कहीं पे फ्लड आ रहा है, कहीं पे सूखा आ रहा है, अब ये जो दिक्कतें उत्पन्न हो रही हैं उसमें अब, अ, जो ब्लेम जा रहा है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को जा रहा है, क्यों, वो क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज़ अभी भी विकसित होने की राह पे हैं, अभी वो इमिशंस कर रही हैं कोल वगैरह का, ठीक है। तो इसमें क्या है, इंडिया देखता है कि अभी हम यूज़ करेंगे कोल का क्योंकि अभी हमें डेवलप होना है। पीएम मोदी ने वैसे भी कहा है कि 2047 तक हम एक डेवलप्ड कंट्री बनेंगे, उसके लिए कोल को अभी नहीं छोड़ा जा सकता। अभी हमारी ऐसी, अ, सी, वो सिचुएशन नहीं है कि हम पूर्ण तरीके से हम रिन्यूएबल एनर्जी पे डे-, अ, डिपेंडेंट हो जाएंगे, नो।
ठीक है, तो आपको ऐसे ही कुछ आंसर देना है अपने Interview में भी, क्योंकि ये पूछा जाएगा कि एक तरफ तो बात हो रही है एनर्जी ट्रांजिशन की, एग्जामिनर आपसे ऐसे ही पूछ, वो क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है, कि एक तरफ तो बात हो रही है एनर्जी ट्रांजिशन की कि रिन्यूएबल एनर्जी अच्छी है <clears throat> कि उस तरफ जाना है, और एक तरफ इंडिया रिफ्रेन कर रहा है इन सब चीज़ों से। ये कुछ, ये कुछ डाइकोटॉमी से क्रिएट नहीं होती, एक आयरनी टाइप नहीं है। आप वो चीज़ बोलेंगे फिर कि अभी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जो हो रहा है हमारे कंट्री पे, अभी इतनी मतलब अपने देश को इतना विकसित तो बनाना है कि हम रिन्यूएबल एनर्जी पे डिपेंड हो जाए, उसके लिए अभी हमें कोल का यूज़ करना होगा। ठीक है, आपको ये वाले पॉइंट्स देने हैं, आपको इंडिया की तरफ रहना है। Environment is also equally important, but economy और इन्वायरमेंट के बीच में बैलेंस बना के आपको चलना है, क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज़ ने ज़्यादा इमिशन दिया है। अब आप बोलेंगे कि डेवलप्ड कंट्रीज़ जो ग्रीन टेक्नोलॉजीज़ है उसमें इन्वेस्ट करें और वो टेक्नोलॉजीज़ ट्रांसफ़र करें डेवलपिंग कंट्रीज़ को, क्योंकि हिस्टोरिकल इमिशन में मैंने आपको अभी कल परसों बताया था कि फिफ्टी परसेंट हाथ उनका है। <clears throat> ठीक है, तो ऐसे आपको स्ट्रैटेजिक एक आंसर देना है। ये प्लेज पार्ट तो नहीं था कॉप डिस्कशन का, ये होस्ट कंट्री जो यूएई है, दुबई में हो रहा है ना इस बार, तो <clears throat> वो लेके आए थे। Hundred district, sorry ten district on red alert as cyclone Michaung hits Andhra tomorrow. यहाँ पे क्या हो रहा है, मिचोंग साइक्लोन आंध्र प्रदेश को और उसके नियर बाय एरियाज को हिट करने वाला है। Cyclone Michaung will be the first storm जो आंध्र प्रदेश को हिट करेगा आफ्टर गुलाब। ये सितंबर 2021 में आया था, उसके बाद आंध्र प्रदेश को साइक्लोन ने हिट नहीं किया। तो ये उतना इम्पोर्टेंट तो नहीं है, बट पढ़ लेना ठीक है। ये नाम किसने दिया है? म्यांमार। बहुत इंपॉर्टेंट है आपके वन लाइनर करंट अफेयर के लिए, RO ARO में पूछा जाएगा कि रिसेंटली जो मिचोंग आया, क्योंकि अभी अभी हिट करेगा तो ही कुछ आ, पता लगाया जा सकता है कि कितना डिस्ट्रक्शन किया है उसने, या उतना ही ये मीडिया न्यूज़ कवर करेगी इसे, ठीक है, उतना ही ये पॉपुलर टॉपिक हो पाएगा। ये संभावना हो सकती है कि जो मिचोंग नाम का एक साइक्लोन रिसेंटली सुना गया है, किसके द्वारा नाम दिया गया है, ठीक है, ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। <clears throat> ये भी पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है। वर्ड साइक्लोन किसने दिया? ये ये ग्रीक वर्ड है, सॉरी ग्रीक वर्ड है साइक्लोज, इसका मतलब क्या होता है? कॉइल्स ऑफ अ स्नेक। ये स्नेक की तरह, स्नेक ऐसे घूमता है ना, वैसा ही। नाम किसने दिया था? हेनरी पैडिंगटन, क्योंकि tropical cyclones Bay of Bengal में एंड अरेबियन सी में वो ऐसे कॉइल की तरह दिखते हैं।
Cyclones are caused by atmospheric disturbance, यानी कि जब लो प्रेशर एरिया होता है, लो प्रेशर एरिया का मतलब क्या है, समुद्र का जो सतही जो तापमान है वो कितना होना चाहिए, 26-27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। वहाँ पे एक लो प्रेशर क्रिएट होगा। लो प्रेशर क्रिएट होने से क्या होता है, यहाँ की गर्म हवा राइज हो जाती है और आसपास की हाई प्रेशर से हवा को ये अट्रैक्ट करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट है। <clears throat> ये बेसिक चीज़ें हैं प्रिपरेशन में, याद रखनी है, ठीक है। जब गर्म एयर यहाँ से राइज हो जाती है तो ऊपर जाके वो हाँ क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स बनाते हैं और वो बहुत आ, गंभीर बारिश लेके आते हैं। Cyclones are usually okay, uh, accompanied by violent storm, bad weather, ठीक है, तूफान आता है और मौसम ख़राब रहता है। ये चीज़ याद रखनी है वन लाइनर के लिए, ठीक है। स्टेटमेंट में पूछा जा सकता है क्योंकि आर ओ ए आर ओ में भी क्वेश्चंस ऐसे देख, देखे गए हैं जो स्टेटमेंट्स के तरीके से आए, वो सारे ही फैक्चुअल्स नहीं होते वहाँ पे, ठीक है, स्टेटमेंट में भी पूछा जाता है। The air circulate inwards in an anti-cyclonic, sorry, anti-clockwise direction in northern hemisphere, याद रखनी है ये चीज़, और क्लॉकवाइज इन सदर्न हेमिस्फीयर, ये क्लॉकवाइज है और ये एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है, याद रखना है। क्लॉकवाइज कहाँ होगा, सदर्न हेमिस्फीयर, एंटी क्लॉकवाइज कहाँ होगा, northern hemisphere. Cyclones are classified as extra tropical cyclone. Extra tropical cyclone क्या होते हैं, जो टेम्परेट रीजन्स में आए, जैसे कि जो मेडिटेरेनियन सी में जो साइक्लोन आता है ना, वो टेम्परेट साइक्लोन है, वहाँ से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आती है फिर इंडिया में। Extra tropical cyclone occur in temperate zones and high latitude regions known as, यहाँ पे ये आ, ऐसे माने जाते हैं कि ओरिजिनेट हुए हैं पोलार रीजन से। Cyclones that developing in regions between the Tropic of Capricorn and Cancer are called tropical cyclone. ठीक है, where they organized and into surface wind circulation, यहाँ पे ये ज़्यादातर समुद्र में आते हैं। Formation and initial development stage, वही जो मैंने आपको बताया कि 26 डिग्री 27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए टेम्परेचर का, इतना गर्म समुद्र होना चाहिए, ठीक है। और वहाँ से turbulent transfer of water vapour, यानी कि जब मैंने बताया आपको जब लो प्रेशर रहेगा तो वाटर जो हवा है वो राइज करेगी, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं।
Atmospheric instability encouraging formation of massive vertical cumulus clouds could due to the convection. Convection का प्रोसेस क्या होता है? एयर का राइज हो जाना, क्योंकि नीचे गर्म सरफेस है। विथ कंडेंसेशन, कंडेंसेशन का मतलब क्या है? अब वो जम गया, कंडेंस हो गया, क्लाउड्स की फॉर्म में हो गया, अब वो सीधे प्रेसिपिटेट करेगा और मूसलाधार बारिश ये लेके आता है। ठीक है, तो ऐसे करते हैं newspaper का एनालिसिस कि आपने एक पर्टिकुलर न्यूज़ पढ़ी, आप उसके पेरिफेरल एरियाज़ में जाके यानी कि वैल्यू एडिशन में जाके आप चीज़ें देखेंगे। आज के लिए लेक्चर में था बस इतना ही, मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए, या आपको आज के आज ही नोट कर लेना है इंपॉर्टेंट पॉइंट, पीडीएफ्स में नहीं रह, नहीं रहने देना, क्योंकि पीडीएफ्स बाद में खुलती नहीं है, खुद मन नहीं होता खोलते का उन, मतलब खोलने का पीडीएफ्स। ठीक है, इसीलिए आपको खुद के नोट्स पे रिलाई करना है। आप, आपको ये आज के आज ही लिख लेना है अपने, अपने नोट्स में। खुद के नोट्स रहेंगे तो वो एग्ज़ाम के दो दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सकेंगे, पीडीएफ्स नहीं खुलती। तो आपको पीडीएफ्स के पीछे नहीं भागना, आपको खुद के नोट्स के पीछे भागना है सुबह शाम। ठीक है, तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.